प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने लोकसभा चुनाव 2014 के दौरान जिस अंदाज में आतंकवाद के खिलाफ सख्त कदम उठाने का वादा किया था, उससे देशवासियों को लगने लगा था कि मोदी के पीएम बनते ही देश में आतंकवादी घटनाओं पर लगाम लग जाएगी। खासकर जम्मू एवं कश्मीर में पाकिस्तान सीमा पार से आतंकवाद फैलाने की हिमाकत तक नहीं कर सकेगा। सीमा पर रोज मरते हमारे जवानों की जान की हिफाजत होगी। आज जब मोदी सरकार को चार साल पूरे होने को हैं तो न तो आतंकवाद और न ही कश्मीर के मुद्दे पर तस्वीर में कुछ बड़ा बदलाव नजर आ रहा है। ऐसा भी नहीं है कि आतंकवाद के मुद्दे पर नरेंद्र मोदी के इन चार वर्षों के कार्यकाल में हमारी सेनाएं हाथ पर हाथ धरे बैठी रही हों। भारतीय सेनाओं ने जमकर आतंकवाद का मुकाबला किया, खासकर जम्मू एवं कश्मीर में। लेकिन सबसे बड़ा सवाल यही खड़ा होता है कि आखिर किस कीमत पर। आंकड़े बताते हैं कि नरेंद्र मोदी के इन चार वर्षों के कार्यकाल के दौरान कई आतंकवादियों को मार गिराया गया, लेकिन ये भी सच्चाई है कि सीमा पर तैनात हमारे जवानों को ज्यादा शहादत देनी पड़ी है। लोकसभा चुनाव 2014 के प्रचार के दौरान नरेंद्र मोदी ने तत्कालीन कांग्रेस सरकार पर निशाना साधते हुए कहा था कि एक तरफ पाकिस्तान भारत में आतंकी हमले कर रहा है तो दूसरी तरफ कांग्रेस की सरकार पाकिस्तान को प्रेम भरी चिट्ठियां भेजने में लगी है। नरेंद्र मोदी ने यहां तक कहा था कि पाकिस्तान जिस भाषा में समझे उसे उस भाषा में जवाब देना चाहिए। साथ ही नरेंद्र मोदी ने कहा था कि जब देश की सीमाएं, देश की सेनाएं, सीआरपीएफ बल, तमाम सुरक्षा बल, satellite, mobile network, banking network सभी केंद्र सरकार के नियंत्रण में हैं, फिर आतंकवादियों पर लगाम लगाने में उसे कौन रोक रहा है। लेकिन केंद्र सरकार और पीएम की गद्दी संभालने के बाद नरेंद्र मोदी आतंकवाद पर लगाम लगा पाए हों, ऐसा नजर नहीं आता। उल्टे पाकिस्तान ने हम पर हमले बढ़ा दिए हैं और जम्मू एवं कश्मीर में अस्थिरता का दौर और भयावह रूप में सामने है। आतंक के सफाई में मनमोहन से कमजोर रहे मोदी जम्मू एवं कश्मीर में आए दिन आतंकवादियों के खिलाफ चल रहे अभियान के बावजूद आंकड़े बताते हैं कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आतंकवादियों का सफाया करने के मामले में अपने पूर्ववर्ती प्रधानमंत्री मनमोहन सिंह की अपेक्षा धीमे हैं। South Asia terrorism portal SATPORT के मुताबिक मनमोहन सिंह के यूपीए दो की सरकार के आखिरी के चार वर्षों यानी 2010 से 2013 के दौरान कुल 2022 आतंकवादी मार गिराए गए थे, जबकि नरेंद्र मोदी के चार वर्षों के कार्यकाल में एक हज़ार सात सौ सैंतीस आतंकवादियों को ढेर किया जा सका है। इस तरह यूपीए दो के आखिरी चार वर्षों के दौरान 505 आतंकवादी प्रति वर्ष के हिसाब से मारे गए, जबकि मोदी सरकार के चार वर्षों के दौरान आतंकवादियों के सफाई की रफ्तार चार सौ तीस प्रति वर्ष के करीब रही। मोदी सरकार में कश्मीर में सैनिकों की शहादत बढ़ी। नरेंद्र मोदी पीएम की गद्दी पर बैठते ही पाकिस्तान से लगी सीमाएं सील कर देने का दावा कर रहे थे, जबकि हो रहा है उसके ठीक उलट। यूपी दो के आखिरी चार वर्ष से तुलना की जाए तो मोदी सरकार में जम्मू एवं कश्मीर में आतंकवादी हमलों में कहीं ज्यादा सैनिक शहीद हुए हैं। मनमोहन सिंह के कार्यकाल के आखिरी चार वर्षों 2010 से 2013 के दौरान एआई में आतंकवादी हमलों में कुल एक सौ सतहत्तर सैनिक शहीद हुए थे, जबकि मोदी राज में जम्मू एवं कश्मीर में कुल दो सौ तिरसठ सैनिकों को अपनी शहादत देनी पड़ी। हालांकि इस दौरान जम्मू एवं कश्मीर में मार गिराए गए आतंकवादियों की संख्या में जरूर मामूली बढ़ोतरी हुई है। यहाँ ये भी उल्लेखनीय है कि देश भर में विभिन्न आतंकवादी हमलों में मरने वाले सैनिकों की संख्या में जरूर कमी आई है, जिसमें नॉर्थ ईस्ट और मध्य भारत में नक्सली हमलों पर रोकथाम का योगदान रहा है। पाक ने तेज किया संघर्ष विराम का उल्लंघन। प्रधानमंत्री बनने के बाद नरेंद्र मोदी और उनके मंत्री पाकिस्तान के खिलाफ जिस सख्त भाषा का इस्तेमाल करते रहे हैं, उससे लग रहा था कि पाकिस्तान आतंकवादियों का समर्थन करना बंद कर देगा और सीमा पार से होने वाली गोलीबारी में कमी आएगी, लेकिन हुआ इसके उलट। मनमोहन सिंह के कार्यकाल के आखिरी चार वर्षों के दौरान जहां पाकिस्तान ने सीमा पार से कुल पाँच सौ पचासी बार गोलीबारी की, वहीं मोदी के कार्यकाल में पाकिस्तान अब तक उन्नीस सौ तेईस बार संघर्ष विराम का उल्लंघन कर चुका है। आंकड़ों की बात करें तो साल 2017 में 860, साल 2016 में दो सौ इकहत्तर और 2015 में तीन सौ सत्तासी बार पाकिस्तान ने सीज फायर का उल्लंघन किया। साल 2014 में संघर्ष विराम उल्लंघन की 405 घटनाएं, साल 2013 में तीन सौ सैंतालीस, साल 2012 में 114, साल 2011 में बासठ और साल 2010 में भी बासठ घटनाएं सामने आईं। 2018 की शुरुआत ही पाकिस्तान ने जबरदस्त गोलीबारी के साथ की और जनवरी महीने में सीज फायर उल्लंघन का 15 साल का रिकॉर्ड तोड़ डाला। आंकड़ों के मुताबिक इस साल 21 जनवरी तक पाकिस्तान एक सौ चौंतीस से भी ज्यादा बार सीज फायर तोड़ चुका है। कश्मीर से बुरहान वानी गैंग का पूरा सफाया। मोदी सरकार में कश्मीर में सक्रिय आतंकवादियों के सफाये में जरूर तेजी देखने को मिली। सेना ने जबरदस्त अभियान चलाते हुए हिजबुल मुजाहिदीन के एक के बाद एक सभी शीर्ष कमांडर्स को मार गिराया। इसकी शुरुआत कश्मीर में पोस्टर बॉय बन चुके बुरहान वानी से हुई। इनमें से अधिकतर आतंकी कश्मीर के ही रहने वाले थे, जो सीमा पार कर पाकिस्तान से आतंकवाद की ट्रेनिंग लेकर आए थे। सेना ने कश्मीर की वादियों से आतंकवाद के सफाई के लिए चलाए गए सघन अभियान में एक के बाद बुरहान वानी ब्रिगेड के दस शीर्ष आतंकवादियों को मार गिराया, जबकि तिराक पंडित नाम के आतंकी ने सेना के सामने सरेंडर कर दिया। बुरहान वानी ब्रिगेड के मारे गए आतंकवादियों में सद्दाम पादर, आदिल खंडे, नासिर पंडित, अशफाक भट्ट, सब्जार भट्ट, अनीस, इशफाक डार, वसीम मला, वसीम शाह शामिल हैं।